नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का। दोस्तों H S S C C E T group C भर्ती में ग्रुप नंबर बाईस A L M S A से संबंधित भर्ती है और इस ग्रुप से संबंधित एक केस हुआ था जिसकी आज सुनवाई हुई है। और क्या सुनवाई हुई है, क्या फैसला आया है और कैसे आपको और लंबा इंतज़ार करना पड़ेगा, यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से ज़रूर देखें। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। तो देख लेते हैं क्या नई अपडेट है। दोस्तों आप सभी को बताना चाहूँगा, आपको पता होगा जनवरी महीने में एक केस हुआ था जिसके अंदर ये बोला गया था कि जो पोर्टल है उसके अंदर ग्लिच था, जिसके कारण हम फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाए। और जो पिटिशनर थे वो थे ग्रुप नंबर 22 से संबंधित। उन्होंने जो एल एम एस ए की भर्ती है तो उसमें उन्होंने ये बोला है कि पोस्ट प्रेफरेंस है वो हम सही से नहीं भर पाए, इससे संबंधित ये केस हो गया था जिसमें आगे से आगे डेट मिलती जा रही थी। उसी के चलते आज इसकी सुनवाई थी जिसके अंदर आज कुछ बहस भी हुई है। और पिटिशनर है उन्होंने ये बोला है कि पोर्टल में ग्लिच थी जिस कारण हमने ये पोस्ट है वो नहीं भरी है, लेकिन एजी साहब ने कुछ तथ्य दिए हैं और ये बात बोली है कि हमने तीन बार इनको मौका दिया था कि यदि जिसने गलती की है तो वो अपनी गलती को सुधार सकता है। और पहली चीज़ उन्होंने ये भी बोली है कि ये गलती स्टूडेंट की थी ना कि पोर्टल की, हमारा पोर्टल बिल्कुल सही था। उसके बाद हमने तीन बार मौका भी दिया है लेकिन इन्होंने सही नहीं किया है और कैंडिडेट की गलती है, लेकिन अब इन्होंने केस किया है। अब गलती किसकी है और क्या पोर्टल में गलती है या कैंडिडेट की गलती है, ये तो जब फाइनल फैसला आएगा तभी पता चलेगा। कुछ जो है जानकारी या कोई प्रूफ मिलेगा तभी पता चलेगा। फिलहाल जो कोर्ट ने इसकी अगली डेट है वो 22 मई की डेट दे दी है और 22 मई को इसकी अगली सुनवाई होने वाली है, ये बताया जा रहा है। और डेट है वो फाइनली मिल चुकी है। अब देखते हैं 22 मई को क्या होता है, किसके पक्ष में फैसला आता है, क्या ये पोर्टल में असलियत में गड़बड़ थी या फिर एक्चुअल में जो है कैंडिडेट की गलती थी। आप किसके बारे में क्या राय है आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ। क्या कैंडिडेट ने गलती की होगी या पोर्टल में गलती हुई है, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। इससे संबंधित एक बार चेयरमैन साहब का भी बयान आया था जिसमें उन्होंने ये भी बोला था कि कैंडिडेट ने जैसे तीन बार फॉर्म भरे गए थे, एक बार ये, दूसरा ये और तीसरी बार ये, तो कैंडिडेट ने मान लो तीन बार फॉर्म भरा, तीसरी बार कोई गलती कर दी और दूसरी बार में उसका जो प्रेफरेंस भरी हुई थी वो सही थी, तो HSSC में जाके ये चीज़ें शो कर दी। लेकिन HSSC ने जो लास्ट टाइम आपने भरी है, चाहे वो दूसरे टाइम भरी है या तीसरे टाइम, वो डाटा आपका उठाया गया है। तो आप अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएं क्या आपके साथ भी ऐसा हुआ है और हुआ है तो वो पोर्टल की वजह से हुआ है या आपकी कमी की वजह से हुआ है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।